नमस्कार साथियों, जैसा कि आपको पता होगा RRB NTPC की वैकेंसीज आ चुकी हैं, इक्यासी सौ तेरह वैकेंसीज हैं। फॉर्म भी जल्द ही भरे जाने वाले हैं। चौदह सितंबर डेट है जो एक्टिवेट होगी लिंक, तो चौदह सितंबर को एक्टिवेट हो जाएगी। जैसे ही एक्टिवेट हो आपको जाना है, सबसे पहले फॉर्म भरना है। फॉर्म कैसे भरना है वो भी मैं बताऊंगा आपको जब कल लिंक एक्टिवेट हो जाएगी तो मैं आपको साथ साथ बताऊंगा कैसे आपको भरना है, ठीक है, एग्जाम जो आपका फॉर्म होगा, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में इसके डिटेल्ड NOTIFICATION की पीडीएफ है जो ऑफिशियल NOTIFICATION है, ठीक है। अगर कोई समस्या बनती है, वैसे समस्या बनेगी नहीं वीडियो देखने के बाद, अगर बनती है तो वहां से आप जाकर पीडीएफ डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हैं पूरा NOTIFICATION, ठीक है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है, और वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, और कमेंट करके बताइएगा कि आपको क्या सही क्या चाहिए आगे पढ़ने के लिए आपको, ठीक है। तो शुरू करते हैं हम। तो जैसे कि आपको पता है ये ग्रेजुएट लेवल का है, ठीक है। तो जो जिनके पास बैचलर डिग्री नहीं है वो इससे दूर रहे, ठीक है, वो इसमें नहीं भर सकते हैं एग्जाम, आप, आप इसमें नहीं एंटर कर सकते हैं, ठीक है, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो पहले हम देख लेते हैं एप्लीकेशन की जो डेट है वो स्टार्ट होगी चौदह नवंबर, चौदह सितंबर, जैसे मैंने आपको बताया चौदह सितंबर से आपकी जो है वो एप्लीकेशन स्टार्ट है, application begins from fourteen of September, okay. और LAST DATE जो इसकी मैंने यहाँ रेड से इस वजह बताया क्योंकि भाई लाल खतरा, ठीक है, आखिरी डेट, आखिरी डेट जो होती है वो खतरे की निशानी होती है। अगर आप आखिरी डेट के भरोसे रहते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि आपका फॉर्म जो है नहीं कंप्लीट हो पाता है और सर्वर बिजी होने के चक्कर में फॉर्म भर नहीं पाता, ठीक है। तो आप पहले पहले ही भर लीजिए, LAST DATE का इंतजार मत करिएगा, ठीक है। और एक्सटेंशन का भी इंतजार मत करिएगा कि बढ़ेगी डेट बढ़ेगी, ये सब ये सब बिल्कुल भी नहीं, ये सब फर्जी की चीज़ें होती हैं। जैसे डेट आए आप वैसे फॉर्म भरिए। तो LAST DATE आपकी अक्टूबर करीब एक महीने फॉर्म चलेगा, एक महीने बहुत टाइम होता है, आप भर सकते हैं। तो तेरह अक्टूबर को जो है बंद हो जाएगा, ठीक है। लास्ट जो फीस पेमेंट की डेट है वो भी आपकी तेरह अक्टूबर ही है, ठीक है। एग्जाम डेट वो भी मैं आपको बताऊंगा आगे, एडमिट कार्ड जब आएगा तो उसकी वीडियो अलग से आ जाएगी, ठीक है। एज की बात कर लें तो मिनिमम एज यहाँ पर अट्ठारह साल है और मैक्सिमम एज छत्तीस साल है, ठीक है भाई। अगर आप अट्ठारह साल के हैं तो आप भर सकते हैं, छत्तीस साल के हैं तो आप भर सकते हैं, छत्तीस के ऊपर तो नहीं भर सकते, अट्ठारह के नीचे तो नहीं भर सकते, ठीक है भाई। अट्ठारह से छत्तीस आप भर सकते हैं। बात फीस की करते हैं तो फीस यहाँ पे जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की पाँच सौ रुपये ही है, ठीक है, तीनों की सेम है। यहाँ पर फिजिकली हैंडीकैप्ड और एससी एसटी की जो है वो ढाई सौ रुपये फीस है। और जितनी भी कैटेगरी फीमेल है, चाहे वो एससी एसटी हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे जनरल हो, चाहे ईडब्ल्यूएस हो, कोई भी हो, आपके लिए ढाई सौ रुपये जो है फीस है, ठीक है। पहले आप जो अ, मतलब सबमिट करेंगे फीस जो है कटाएंगे पेपर जो फॉर्म भरने के टाइम, ठीक है। फिर जब आप पेपर देने जाएंगे, यानी स्टेज वन का जब आप पेपर देने बैठेंगे, तब आपको चार सौ रुपये का रिफंड मिल जाएगा, ठीक है, आपके अकाउंट में वापस आ जाएगा। जहां जिस भी आप माध्यम से कटाएंगे उसमें आपका पैसा वापस आ जाएगा, ठीक है। चार सौ रुपये ये यूआर, ओबीसी और यानी जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए फीस रिफंड है, चार सौ रुपये आ जाएगी, यानी आपकी सिर्फ और सौ रुपये आपकी फीस पड़ेगी, ठीक है। S C S T, P H और जो फीमेल कैंडिडेट्स होंगे उनके लिए रिफंड जो है वो ढाई सौ रुपये होगा, यानी आपने जितना भरा है आपको पूरा का पूरा उतना रिफंड हो जाएगा, ठीक है। आप फीस किसी भी माध्यम से भर सकते हैं, debit card, credit card, net banking, ठीक है।
आगे बात करते हैं हम टोटल वैकेंसीज जो हैं, वैकेंसी मतलब कौन कौन सी पोस्ट पे कितनी वैकेंसीज हैं, ठीक है। तो टोटल हमारी कितनी है, इक्यासी सौ तेरह वैकेंसीज हैं। वैकेंसीज अच्छी खासी हैं, तैयारी आप शुरू कर दीजिएगा। चैनल पे भी वीडियोस आती रहती हैं, जैसे कि पुरानी वीडियो पड़ी होगी स्कीम वगैरह की और डेज वगैरह की, वो सारी वीडियोस आप देख लीजिएगा, ठीक है। और बाकी कल से जो है वीडियोस रेगुलर आती रहेंगी RRB NTPC को लेकर, ठीक है। जैसे यहाँ पे हम पहली पोस्ट देखें तो chief commercial cum ticket supervisor, ठीक है, ये सत्रह सौ छत्तीस वैकेंसी है इसमें, ठीक है, सत्रह सौ सत्रह सौ छत्तीस पोस्ट। और यहाँ पे ELIGIBILITY क्राइटेरिया की अगर हम बात कर लें तो भाई सबके लिए ही बैचलर्स डिग्री चाहिए। अगर बैचलर्स डिग्री है आपके पास, बैचलर्स डिग्री हो किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से हो, कोई एरी गरी यूनिवर्सिटी ना हो जो रजिस्टर्ड ही ना हो, वो डिग्री मान्य नहीं होगी। जो रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटीज हैं, ठीक है, जो स्टैब्लिश्ड हो, अच्छी खासी होंगी, जो रजिस्टर्ड होंगी, उन्हीं की बैचलर्स डिग्री जो है अप्रूव होगी, ठीक है। तो बस आपको सिर्फ बैचलर्स डिग्री चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। हाँ, अगर आप इन सब के लिए junior junior account assistant cum typist और सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, अगर इन सब के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको टाइपिंग आनी चाहिए, ठीक है। टाइपिंग का एक अलग से स्किल टेस्ट होगा, वो हम EXAM PATTERN में बात करेंगे जब हम कल वीडियो सिलेबस और EXAM PATTERN की लेके आएंगे तो हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं STATION MASTER जो है ये लेवल सिक्स की जॉब है, ठीक है। इसके अंदर STATION MASTER की जो है नौ सौ चौरानवे जो वैकेंसीज हैं, ठीक है, सबसे ज्यादा है गुड ट्रेन मैनेजर की इकतीस सौ चौवालीस वैकेंसीज हैं, ठीक है। और फिर यहाँ पे JUNIOR ASSISTANT की जो पंद्रह सौ सात वैकेंसीज हैं और सीनियर क्लर्क की जो है सात सौ बत्तीस, ठीक है। तो पोस्ट बहुत अच्छी है, सारी ही अच्छी हैं। आप फॉर्म भरिए, ठीक है। चैनल को जो है लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए, ठीक है। वीडियोस ऐसी ही आती रहेंगी, आपको हर चीज़ की डिटेल हम बताएंगे और फॉर्म हम भर के भी बताएंगे कल आपको जब ओपन होती है लिंक कि कैसे कैसे फॉर्म भरा जाएगा, क्या क्या नॉर्म्स हैं, क्या क्या चीज़ें भर भरी जा रही हैं, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या डॉक्यूमेंट्स लगने हैं, वो सारी चीज़ें हम बताएंगे आपको, ठीक है भाई। तो होप करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर आपको सही लगी वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और बेल NOTIFICATION जरूर दबाइएगा, क्योंकि आपको सिलेबस और पैटर्न की वीडियो कल ही आने वाली है। वो आपको बिल्कुल आ, साफ कर देगी कि आपको क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, आपको कितने का टारगेट रखना है, ये चीज़, ये सारी चीज़ें कल जो है क्लियर हो जाएंगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद हमारी वीडियो को देखने देखने के लिए, ठीक है। और बहुत बहुत आप लोगों को शुभकामनाएं हैं जो ये RRB NTPC की तैयारी करने की वैकेंसीज आ गई हैं, जोर शोर से लग जाइए, इस साल आपको नौकरी लेकर ही निकलना है। जय हिंद, जय भारत।